यह होम्योपेथिक कम्यूटी है हम लोगों का जो हम लोग पिशेंट को डील कैसे करना है इसके लिए हम लोग यहां पर है तिक होल होम्योपेथिक वाइड इस फर वाट तू हील दसफरिंग मैंनकाइंड आज के टाइम पर हम्योपेथि से अच्छा कुछ नहीं है जो पिशेंट को इतना कंफर्ट दे सके हां तो हम लोग उसे के लिए हां पर बैठे हूं सब लोग लगे हुए ठीक है तो आज सेकेंड अरे नई साल का हमने एक छुटा से केस आप लोग के लिए प्रिजेंट किया था तो केस आप लोगों ने देखा है सुना है छोटा सा ओडियो था तो मैं एक बार नरेट करता हूं है ठीक है आवाज आ रही ना वेल्कम सेर वेल्कम जी सर जी थैंक्यू सर तो देखें ये छोटा सा केस है एक विदेशी महिला केस है उनने उनलाइन कॉंटेक्ट किया था तो इनको ना इनकी जो मेन कंप्लेंट थी ये क्या कह रही थी कि मेरे को सीर में सबसे पहले तो जो शुरू होता था इनका तो आप आधे घंटे मतलब आप कोई ब्रेक लागाना पड़ेगा थीक है तो इनने अपनी कंप्लेंट से सुरू करी क्या इनको हैडेक हो रहा था उनने बताया कि मेरा बीपी भी बढ़ा रहता है तो मैंने पूछा कितना तो उनने बताया कि ये बीपी कि मैं मैं अडिशन ले रही है तो उनका बेटा है जो अभी अन्मेरेड है 49 यर ओल मेल है तो उनका उसके बेटी ने बताया कि जोट साब इनका बीपी कंट्रोल नहीं है बीपी आउट आफ कंट्रोल है 200 से उपर ही आता है और नीचे का 110 120 रहता है ठीक है तो मुझे समझा कि हां साइध ये बीपी की व में बहुत दिक्कत होती है मुझे तो ठीक है सीड़ियों जब चाड़ती हूं तो ये उनका ऊचे ऊचे थाड़ फ्लोर पर रहती है तो जब इनको चाड़के आना होता है उपर तक तो इनको बैठना पड़ता है ठीक है दो से तीन बार बैठना पड़ता तब जाके नहीं सांस फूलने लगती बहुत जादा सांस में दिकत होना लगती है तो बोलती मुझे बैठ बैठ के आप आती हूं मैं उपर तक ठीक है तो मैंने कहा कि कोई टेंशन है क्या तो बुला कि टेंशन बस यह बेटा है इसी की t&tonation है लेकिन इसका सबस्पू सबस्जाद t&ton है कि अभी का शादे नहीं हुआ है तो मैंने कहा इसके अलाव और बूला इसके अलाव और कुछ नहीं है बस मेरे को काम करने में दिक्कत आती है क्योंकि घर में कोई है नहीं मैं ही हूँ और ये इनका is 88 के आस पास बताया अपने बारे में सब कुछ की और जो मतलब कम्यूकेटिव इतना ज्यादा कि मत पूछे आप और इर्रिलेवेंट कभी धर का कभी उधर का मैं यहां का कली कली यहां चली गई थी कली यहां गई थी और मैक्जिमम कंटेंट इनका इनकी फैमिली से रिलेटेड और इनकी तकलीफ से रिलेटेड रहता था लेकिन नौन स्टाप जो सुरू होती थी वो मुझे ही कंट्रोल करना पड़ता था कि मामला क्या है वो बताऊ आप ठीक है तो इनने बदाए कि मेरे वो काम करने में बहुत द मैं केस में उसने बताया मुझे ठीक है तो यह एक छोड़ा सा केस था और इसको मैंने मैडिसिन दिया मैडिसिन देने के बाद इसका फोर्थ डे ठीक है फोर्थ डे उससे मैंने बीपी चेक करने को बुला था तो फोर्थ डे उसका नॉर्मल आया और इविन आई वाज इमे old patient where we we are like our bodies itself not able to cope up because of hardness of blood vessels हना तो यह hardening आज आती है लेकिन वहां पर भी होमिपेथी ने काम किया और after यह 6 महने हो गया है अभी भी उसका BP 130 140 इससे ज़्याद़ नहीं जाता और नीचे को one oh sorry यह 85 80 85 इससे उपर नहीं जाता तो BP निकल गया इसका सिर्फ तीन डोज medicine से और उसका यह जो सेरिज का तो headache BP की वैज़े से था तो यह सब settle हो गया उसका ठीक है बाद में कुछ और medicine दी उसकी कुछ और complaints के लिए बड़ BP total normal हो गया और अभी एलोपेथी भी नहीं ले रहे कोई ठीक है तो यह थोड़ा सा case था तो आप लोगों ने अच्छा price किया है बड़ किसी एक doctor का medicine आया है कि दीदी में तो चलिए बताइए आप लोगो कि बूलिए अप्राम सर कि जिशा नमस्का प्राम सुनाईए तर यह जो मेडिसीन है सर ना इसको तो जैसे पूरा ओफराल इसका कोर जो है अपने बच्चे को लेकर अटका हुआ है अगर पूरी केस सुनी जाए तो इसका कोर बच्चे को लेते हैं यहां तो साब साथ दिख रहा है इंजाइटिम चिल्डरेन में है अब यह जो है आप बता रहे है अगर हम लोकासिटी डिलिरियम लोकासिटी में जाए तो थोड़ा सा यह दिखता है लेकिन अगर वो बातों में अपने को बूश्ट कर रहे हैं पंपस बाजी कर रहे हैं खुब बढ़ा चढ़ा के बोल रही है तो यहां थोड़ा सा हम आवाज गई आपके मेरी आ रही न आवाज हातून की आवाज गई मतलब चलिए अभी आएंगे तो वो बोलेंगे राजे सर आपका आवाज गया चलिए जब तक को आप लोग मैंसे कोई आएं हलो कोई आवाज तो आ रही ने मेरी हातर आ रही है बोलिए फटा फट नए साल में नए उर्जा नए ताजगी नए अजोज चीक है और नए नए होमियोपेथी सबके अल्मोस सबके चार्ट में सलपर आ रहा है वो चार्ट में लेकिन मैंने बेदी में लेकिन की डाला था क्यूंकि ये परतन एक तो लोपेशे से बहुत जादा प्लस अगर इंग्जाइटी चिर्ट्रें अबाव नहीं लेको फैमिली की क्यार ओल रती है और उसको और यह तो इस तो मेरा डीडी में लेकिस आ रहा था इंडिपेंडेंट लेकिस अच्छा थोट्स था बट्लेकिस ठीक है लेकिस अच्छा थोट्स है आपका हाँ चलिए और और कौन आएगा केस तो समझाना अच्छे से गुड इवनिंग अलो गुड इवनिंग अच्छली इसका एंजिटी अबाउट चिल्रन यह एक प्रेडॉमिनंट है अपने जो बटाया की लोक्वासिटी एंड वो भी टॉपिक चेंज कर रही है एक सबजेक्ट पे नहीं है काफी बार चेंज किया इसका जो प्रेजेंटेशन है मतलब उसका जो यह है कि 80 years की है अपना काम खुद करती रहती है मतलब एक जगर पे बैठ नहीं सकती है at the age of 80 हम expect करते है कि चल यार बेठ ले मतलब आराम से कर लेना तो यह attitude नहीं है उनका तो यह जो है ना यह point को मंदेर नजर रखते हुए रस्टॉक्स दिमास में आ रहा है और ब्रिक्स लिए तो फॉस्फरस भी है बट I will go with रस्टॉक्स लग्वासिटी में है रस्टॉक्स नो है जी हाँ सर ओके लग्वासिटी में है रस्टॉक्स ठीक है ठीक है अच्छा सुचा है मैं बढ़िया चल यह और और बुलेंगे चल यह और कौन बुलेंगे हलो सुनी ता मैं हम कुछ कह रही है आवाज नहीं आ रहा देखे यह केस बहुत अच्छा है छोटा सा है लेकर मोटा केस है क्योंकि रिजल्ट बहुत अच्छा है ठीक है तो जो लोग पार्टिसिपेट करेंगे न उनको समझेगा कि कई बार हमको क्या देखना होता है केस में तो हम लोग सीख रहे हैं कभी आप प्रिजेंट करेंगे तो मैं सीखोंगा तो जलत होने या सही होने को मामला ही नहीं यहाँ पर हमको हम लोग यह होमिपेटी पूरी ऐसी ही है कि हम लोग करके सीखते हैं हम चलिए और आवाज तो आ रही न मेरी तर आ रही है तर आ रही है हां तो मुझे लगता कि उधर से कोई बोल रहा है आवाज नहीं आ रही चलिए अनुपमो मैम का माई को आउन हो रहा लेकिन आवाज नहीं आ रही मुझ तक अब आ रही है हाँ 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 अब आई मैम आई हाई हाँ सर इस केस में ना सर इर्रेस्पेक्टिव ऑफ हर कम्प्लेंट्स और जो भी है उनका स्टेटस मुझे केस में ये फिल हुआ कि लेडी लास्ट में अपना ओधा बता रही है अपना ग्राजुएशन के बारे में बोल रहे है तो सर मुझे ये लेडी प्लाटिना लगी क्योंकि प्लाटिना लेडी को जो होता है अपना अचीवमेंट्स अपना करियर जो भी उनका ओधा डिग्री डबल डिग्री वाटेवर इट इस qualification in English, honours in English वो highlight करे जा रही है at the age of 88 तो ये सर थोड़ा prominent लगा केस में मुझे जो भी लेडी होती है जब अपना अचीवमेंट हो या फिर अगर उनका husband कोई ब्रिगेडियर, आर्मी चीफ हो तो वो कहते है कि मैं आर्मी चीफ, ये सो और सो की बीवी हूँ तो सर मुझे ये इस point of view से ये लेडी मुझे प्लाटिना लगी, thank you sir, that's it जी जी मैम, thank you मैम, बड़ी है सुचा है अपने भी, चली और और कौन Hello Hello Good evening sir Hello sir जी मैम, बोलिये Again, actually, फिर वो जो दो रूब्रिक्स लिये थे, लोकासिटी, चेंजिंग सब्जेक्ट और उसमें जैसे कि डियूजिन ग्रेट वाला भी है, जैसे कि Dr. Anupama मैम ने बताया कि she is talking about her qualifications and all So, she is a great person, ये वो जताना चाहती है कि मेरा इतना educated हूं मैं, so, वो considered किया तो फिर phosphorus भी सोच सकते है Actually, वो prominent है, we cannot ignore that वो जो great, मतलब, वो जो qualification aspect है उसको नहीं drop किया जा सकता है, वो बहुत ही PQRS है चली है, बहुत अच्छा, तो अरब को मैडिकिन मैं? A phosphorus चली है, और Okay, thank you Hello sir, मैं कुछ बो सकता हूं? बिलकुल, बिलकुल, बोली मैं दो को जी, इसकी जो morbidity है, जो अभी बच्चों के इर्दगरत घुम रही है, बच्चों के साधी नहीं बही है, वहीं इसका ज़द मामरा सरा फसा हुआ है बाकी तो जो है सब सराउंडिंग है, लग रहा है कि इसमें बच्चों के जो इन्जाइटी है, जो 49 इसके हो गया है बच्चा, अरभी तक साधी नहीं है, इसके इर्द के लिए सारा कुछ भूम रहा है, जो लोग, चुकि वो टीचर भी रही है, बोलने का उनका हैबिट है जो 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 बहुत बोलने के हैबिट है बोल रही है, एक बार रुप तुल हो जाते हैं दो रुपती नहीं है, इसमें बच्चों के लग रहा है, बहुत बढ़ी है, बहुत बढ़ी है सर, चले और गुद इवनिंग सर, बताएं, सर, इस लेडिस पेसेंट में जैसी 88 येर्स की है, जैसे जो दो मॉर्बिट दीख रहे हैं, अभी सर ने बताया है, इसके साथ एक मॉर्बिट ये दिखा सर, ये इंडिपेंडेंट दिजायर है, जैसे 88 येर्स में भी ये कोई वरकर ने सर्वेंट नहीं रखी है, और बोलत बूस्टिंग थी, जो वेल्थ थी, वो कम हो रही है, अब नहीं कर पा रही है, तो जैसे आपने भी केस में बताया है, इसके में प्रॉब्लम यही है, कि अब काम नहीं होता बोल रही है, तो इसे साथ पेसर ये केरिया भी लग रही है, जी, और तो आही रही थी सर, जब हम ने रिपर्टोडियल किया तो सर्फर फर्स्ट रिए मेरे थी च्यूंकि ये पास्ट को बूस्टिंग का रही है जो वेल्थ बता रही है अब वो एक रूब्रिक मिला उसमें, AWS ही हौटी है, तो हो क्या लगा पारिस पारिस लगाने तो इस का बताओ न अधे दाँ ह्षा एसा मतलब ना तो उसका wealth वाला था हाँ उसने अपने बारे में बताया कि मैंने ये किया है वो किया है मैं graduate हूँ और ये without उसने पूछ से वेगर ही बताया है तो उसका अपना self explanation दिया है अपना थोड़ा सा greatness वो किया है of course कि मैं तो ये रही मैं तो वो रही और मैंने इंगलिस से ये किया है वो किया है ठीक है तो ये था उसमें चलिए परेश को अट्रिफुलिया नाया thoughts थेंक यू मैं और हलो जी मैं बताया गुड इवनिंग सर सर मुझ सर जो आपने बताया उसके अपने नाया वुड पाज में कुछ नजर में आया था टॉपिंग बॉमबस्ट वर्थलेस की मनलब आपने बताया था था कि बस बोले ही जारी है बोले ही जारी है इनको चुप करवाना पड़ रहा है और ये खुद के बारे में भी अच्छा मतलब खुद को हाई दिखाना चाहरी है तो टॉक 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 हाए और शी वांट्स टू बी इंडिपेंडेंडेंट ताकि वो खुछ के काम कुछ से कर पाए और यहां पे उसको अपने फैमिल की भी बहुत care and worries में है, anxiety में है तो मुझे यह मतलब आपने तो मना कर दिया बट में को लेकेसिस का फील था यह लेकेसिस, very good बहुत अच्छा बहुत अच्छा, और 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 कौन बुलेंगे हेलो जी मैं, बताइए जी सर, मुझे यह लाइको पोडियम लग रही थी सर क्योंकि बोस्टर लगा, pompous important, ऐसे लगा कि अपने बारे में बहुत बताया यह सब चीज़े और लोकैसिटी, इसलिए मुझे लाइको का फील आया और आरसेनिक लगा मुझे बाद में एक, कि आरसेनिक को भी प्लेजर आता है अपनी बारे में बात करने में अपने प्लेजर इन टॉक्स, तो उस वज़े से मैं तो लगा कि यह आरसेनिक हो सकती है, और एंग्जेटी चिल्ट्रेन बाउट भी है प्लेजर में जो एक लगा कि दीडी में आरसेनिक हो सकती है, यह वेरी गुट, वेरी गुट मैं और जी मैं सर, मेरे तो चार्ट शुरू में तो सलफर ही आया था, क्योंकि नॉर्मल एंग्जाइटी चिल्डरन लेके और डिलूजन वेल्थ और लोकैसिटी, लेकिन उसके साथ साथ फॉस्फोरस भी था, क्योंकि उसमें जैसे वेल्थ अपना वो अपने से बता रही है, तो वो एक तरीके से मेगनेटाइज करना चाहती है, कि मेरे पास यह यह डिग्री है और मैं में इंग्लिश हूँ, और जैसे टॉपिक भी चेंज करना रहता है तो यह फॉस्फोरस की क्वालिटी रहती है, क्योंकि वो बातों बातों में एक टॉपिक से दूसरे टॉपिक में चेंज बहुत इसली और बहुत अच्छे से कर लेता है, और एंग्जाइटी चिल्डरन तो उसमें है ही है, तो इसकर के सर्थ मुझे फॉस्फोरस क्योंकि सल्फर को आपने मना कर दिया तो फॉस्फोरस हो पॉस्फोरस है, फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस है, ठीक है, पर किसी का ध्यान उसकी कंप्लेंट की तरफ नहीं जा रहा है, ठीक है, चलिए, अभी हम देखते हैं, ठोड़ा उस साइड देखे, कैसे, कैसे स्पॉंजिया, तो ऐसे ये मना लेकिसिस के क्लोस पॉंजिया भी चलती है, अजलब सॉरी, फॉस्फोरस के क्लोस पॉंजिया भी चलती है, इसलिए, देखिए, कैस में ऐसे नहीं सोचना है, अभी तो ये जो कैस ना, उसका करीब जो कैस टेगिंग था, वो करीब आदे गंटेगा था, क्योंकि बात तो नहीं बहुत चलता रहेगा, तो केस को मैंने बहुत प्रिसाइस फॉर्म में दिया है, अभी जो इतना सा ओडियो है, आपको इतने में ही चांटना है, ठीक है, तो ये केस में हमें, हम थोड़ा सा अलग सीखेंगे, कि कई बार हमको ना, जो देखता है, वो होता नहीं है, ठीक है, और जो वह ये केस प्रूफ करता है वो बात, जी बता है, अब इंडिपेंडेंट क्यों जा रहे हैं, घर में कोई है नहीं तो वो ही करेगी ना, अब घर में उसकी डॉर्टर इन लॉ है, इसके बाद भी अपना काम खुद ही करती है, तो फिर हमको सुच रहे हैं इंडिपेंडेंट, है की ने, हिंडेर कैसे, जैसे उन्हों ना बताया कि पहले मैं इसली कर लेती थी, लेकिन अब जैसे सीडियां भी चड़ती हूँ, तो रुख रुख के मतला थोड़ा रेस्ट करना पड़ता है देन उसके बाद नेक्स्ट वोग करता है, बिलकुल हा, तो क्या लेना है इसको? पिजनीस इनकैपिबलेटी ले सकते हैं कर रही है ना ओओ बहुत दिक्ड़ से हो रहा है बहुत दिक्कट सी काम कर रही है थे पर्सक्यूटटव नहीं उसने बूलाई नहीं कि मैं परिशान हो गई हूँ तो जो पिशन जो होता हूँ बोलता है क्या लग रहा है काली साल रिस्पोंसिवाली है ना कोई है ही नहीं यह है और इसका एक बेटा है दो बेटे दो बाहर है तो यह अकेली है यहाँ पर बेटे कोई है नहीं तो यह अकेली है वह वह अभी यह जो बेटा 49-year old है इसकी शादी करनी है इसको करना ही पार है यह डिल्यूजन पूर भी तो हो सकता है इसलिए पूर लिया जा सकता है और वाकी केर्स और वरीज में मुझे ज्यादर बजाया एंग्जाइटी केर्स और वरीज में यह ज्यादर लग रही है लकिन इन तीनों को लेकर अभी कोई मेडिसिन का क्लियर नहीं है चलिए क्या ठीक है ठीक है चलिए और डिल्यूजन वर्क हाड ले सकते हैं कैसा कैसे वो सीडिया उतर ना उसको कठिन जा रहा है ना इस लिए तो आप ले तो सकते हैं पर आपको टोटल लेना है ना तुकड़े तुकड़े में भी करेंगे तो आपका रिमेड़ी आपको रिमेड़ी तक जाना है तो आपने और क्या रूब्रिक लिए थे इस डिजायर पॉल लिया था और टैसी टर्म भी लिया था तो आपको क्या है मेड़ी से ना आया था हेलो चलिए और कोई बूलेंगे हलो हाजर लोकासिड डिल्यूजन पॉर ही इस और केर्स पॉर ही इस यह तीन लेने पर तो नक्स आज़ नक्स वो मीका ठीक है ठीक है चलिए बढ़िया और हाजी सर गुड इवनिंग सर जी मैं गुड इवनिंग हाजी सर मैंने रूब्रिक्स लियें एंग्जाइटी चिल्रन अबाउट इस बोस्टर डिलूजन वेल्ट आफ लोक्वासिटी तो सर मेरा सल्फर और कैलकेरिया आ रहा है भी अब सल्फर अपने मना कर दिया तो सर कैलकेरिया का क्योंकि सर वो अपनी बिमारिया भी एक के बाद एक के बाद बोली जा रही थी बहुत और काम भी करती रहती है बैटती नहीं है तो सर कैलकेरिया का भी हो सकता है तलकेरिया का ठीक है मैं ठीक है अच्छा है नाइस थाट और और कौन बूलेंगे नमस्ते बताइए अच्छों की साधी वाधी कन्मी है और यह पड़ी हूँ यह पड़ी हूँ तो तुड़ा इगोटीजम भी दिखा रही है या टाइप पंपस इंपोर्टेंट टाइप का की मेरे को यह चाहिए और बॉस्टी तो करी रही है तो मेरे को अवरल सल्फर टाइप का फीली आ रहा है पर सल्फर तो मना कर रहा था चलिए तो फील ऐसे आ सकते है ना फील तो कई आ सकते है ठीक है इसलिए तो केस को कई बार पूरा देखना होता है और फिर कई बार को लेटरल केस को लेके ना हमको सेंटरल की तरफ जाना होता है क्योंकि कोर कोर इस केस ना च्छोटा केस हो या बड़ा केस हो केस में कोर होता है चलिए और चलिए आज एक नई चीज सीखेंगे मतलब थोड़ा सा याद रहे आप लों को हाँ चलिए बुलें और और कौन बुलेंगे और कोई बचा? एक लंबे टाइम से बाइ में चोटा रूबुरिक नहीं है तरे नहीं है हेवी रूबुरिक थिखेंगे थिके कोई प्रॉबलम कोई तकलिफ ही स्ठार्ट हो रही है अब ये देखी इसका जो बीपी है ना एज रिलेटेड है और बच्चे की शादी ही करनी है हाँ बच्चा लकवा ग्रेशित होता वो पड़ा होता बैड़ पै ठीक है अब ये लेडी दिन रात उसकी केयर में लगी है उसका स्टूल उसका यूरेन उसके खाना पीना तो देखी रही है मतलब ये सारी दवाईया समझ रहे हैं आप तब जाके एल्मेंट फर्म केर और वरीस पैदा होता है केर भी है और चिंता भी है इसकी इसमें लगा आपको ऐसा गही है नो नो ऐसा तो नहीं मिलकुल तो रूब्रेक ना ये बन्नु की गोली जैसा है कहीं पर भी जा सकता है पर निश्णान आपको सही होना चाहिए हाँ और जो बता रही है ना कि मैं इंग्लिस में पढ़ाती हूं है एमे की हूं ये अपने को इस्क्लूसिब बता रही है क्या सथ और जो ये बोल रही है कि मतलब अनब्रेकेवल बोल रही है अगर वो कोई भी बेक्ति अगर लंबी बात करता है तो कुछ न कुछ अपनी बढ़ाई जोगता है आपने बारे में ऐसा कुछ कहता है कि अपने को पूरा बढ़ा चड़ा कि मैं यह हूं वह हूं ऐसे हूं पंपस वाजी करता है बुस्टिंग करता है और यह इस केस में सर जो सीडियां चड़ती है वो बता रही थी कि सीडि में चड़ती हूं आपने लगती हूं अगर फिचकल में जाय तो कलकेरिया में सर सीडि चड़ने में उसे बड़ी दिक्कत होती है ascending aggravation जी सर ascending aggravation है अहां हां सर तो ये जो है कलकेरिया ही लग रही है सर हमको तो चलिए चलिए मैंने तो देख रही है चलिए और कोई बुलेंगे की बार केस नहीं करने के बाद ही पता चलता है करने के बाद क्या ये कौन सा method है deductor वाला method है नहीं करते तो फिरम दूसरा सूचते है ठीक है तो इस केस ने मुझे बताया कि आपको ऐसे सोचना चाहिए और मैंने जंदर ये में वैसे ही सोचता हूँ ठीक है इसलिए मैं एक ही बार में मैंडिशन दी थी पहली बार में ही मैंडिशन दिया था इनको और वह दिया था मैंने जो मुझे देना था हाँ चलें और और कोई बुलेंगे या डिस्क्लोज करें इसमें की कोई तो रेमेडी होगी क्योंकि ये उसका पोर है ऐसे लग रहा है आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं आपको कौन-कौन सा मेडिशन आया था सर एक्चुली रेपर्टराजेशन में सलपर आया था उसके बाद अभी थोड़ा स्टक हो गया है क्योंकि रेपर्टराजेशन आगे क्या एंशाइटी चुर्ण तो ये शोर शॉर्ट रूबरिक है वो निकालना नहीं है उसके बाद लोक्वैसिटी जो लिया चेनिंग सब अच्छा सोचा ये रूबरिक तो मुझे नहीं पता था बढ़िया नहीं है रूबरिक सीखा मैंने और आप मुझे लगता है मेरे मेगजियूं केस आप निकाल लेती हैं अच्छा सोचती है चलिए और और कोई बुलेंगे देखी हमारे पास ना कई आइडियाज है मैं हर बार आपको बोलता हूँ मैनी वेज टू फाइंड आउट सी मिली मम ठीक है मैनी वेज अब आपको लगता है कि फील नहीं आ रहा ठीक है फील नहीं आ रहा अरे फील आप देखो कितना बड़ा मैदीसिन है को एक मैदीसिन आप देखो आप कितना बड़ा होता है पूर जरूर फोरी पेशेंट आपके पास आ जाएगा फील लेके पूरा पूरा अपना सिस्टम लेके पूरी मटीरियम एडिकर लेके नहीं आता ना छोड़ा सा हिस्सा आता उसका पर उसमें भी कई बार हम एक यदि दस पेशेंट को और दस हो मैं से बहुत सारे पेशेंट को लेकिन एक कुछ तो में लेके आता है उसका कुछ में लेके आता है है ना उस मैडिसिन का और और कोई बुलेंगे जी जी से नुमस्ते बता ही सर्थ चिल्डरन एबाउट यह तो क्लियर है लोकेशियस लुजन वह थी क्योंकि उसे ऐसे लग रहा है पर मेरे काम नहीं करेंगे पिर कैसे काम होगा ऐसे तो है ना इसे नहीं बोला उसने उसने बोला काम बहुत दिक्क्त आ रही है चलने फिनने बहुत विक्त हो रही है अटने बैटने बहुत दिक्क्त हो रही है यह भी तो पूर फिलिंग आगे जा करके है पहले उसकी वेल्थ थी तो अब वो पूर से जा रही है न लोकेसिटी चेजनिंग कुछ लिए अभी बेहन ने मताया तो अभी हमने अब पॉम्पस इंपोर्टेंट वो अपना शो कर रही है तो फॉस्पोरस है फॉस्पोरस फॉस फॉस्पोरस क्लोज है चलिए बढ़ दिया बढ़ दिया और और कोई बचा बोलने को या डिस्क्लोज करें जी सर डिस्क्लोज कीजिए नो सर डिस्क्लोज कीजिए सर चलिए डिस्क्लोज करते हैं ठीक है कुछ लोगों ने मेडिशन बताई बहुत-बहुत बढ़िया ठीक तो अभी देखते हैं medicine तो बात की बात है तो सबसे पहले आप लोग क्या करें फील वाला medicine होता है ठीक है तो फील में भी patient होता है तो दो तरीके होते हैं हमारे पास एक क्या एक patient होता है और एक person होता है person एक disposition होता है और एक discretion होता है ठीक है अब देखो आप एक point है हमारे पास ये बात समझी ना एक disposition है और एक discretion होता है ठीक है समझा ना ये हलो इसको और इसको देखे डिस्पोजिशन मतलब हमारा जो dispose ठीक है जैसे हम behave करते हैं जैसे हमारा बनावट है आकार है और हमारे अंदर का जो हम dispose करते है as a person ठीक है हम कैसे है not patient कैसे है as a person कैसे है ठीक है जैसे वो बहुत बातूनी है तो वो कौन है यहां पर patient है कि person है समझा ना जब सर सभाव आप देखिए है ना एक point हां सभाव कैसा है हां सभाव वो इनसान है ठीक है वो इनसान है अब आप देखिए एक point है हमारे पास certain disposition existed behind certain discretia and in between them a certain exciting cause is existed ठीक है यह समझा certain disposition existed behind certain discretia and in between them a certain cause is existed discretia is बीमारी ठीक है उस बीमारी अब देखिए बीमारी किस में है person में person में ठीक है तो हमको person को कम देखना है बीमारी को जाड़ा देखना है जाड़ा देखना है इसे को हैनी मैं ने कहा है ना we have to seek the sick we have to seek the sick sick को देखना है ठीक है person को बार में देखना है अभी वो क्या बता रहे इसे ने बार बार liquidity बहुत prominent थी उसकी बोस्टरिंग बहुत prominent थी वो हर बार मतलब तीन चार को पॉल में भी उसने ये बताया कि मैंने ये किया है मैंने वो किया है ठीक है पर वो कौन कह रहा है person this is disposition वो person है person का ये disposition है ठीक है dispose himself as a boster है ना अब देखी ये ये दोनों point है लेकिन अभी हमको क्या देखना है altered state altered state of the body altered state of the mind यहाँ पर patient क्या altered हुआ है और related to patient कौन है इसके अंदर हमको patient को ढूणना है समझा कि नहीं ये person था हमारे पास जो आजू बाजू इसलिए मैं बोलता हूना कि this is lateral ठीक है periphery ठीक है और जो morbid बनाता है ये morbid नहीं बनाता ना उसका उसको काई का moribid बना रहा है उसकी लेक्वासिटी उसको moribid बना रही है क्या उसको बिमार कर रही है नहीं ना हाँ अब ये लेडी अपने बच्चों की बहुत चिंता करती है तो ये बिमार करेगी ना उसको हाँ अब वो बॉस्टरिंग कर रहा है ये तो करने दो ना वो उसको जोड़ी बिमार कर रहा है तो देखिया एक दूसरा पॉइंट भी certain disposition मतलब एक निश्चित इंसान dispose to a certain बीमारी हर बीमारी हर को नहीं होती एक निश्चित इंसान है उसको वैसी बीमारी होती है ठीक है और उनके बीच एक कारण होता है in between them a certain exciting causes existed ठीक है जो फ्लेयर अप करता बीमारियों को ठीक है समझाना यह यह भी बहुत important है तो यह जब हम एक case था मेरे पास बिलकुल जिसमें पूरा point है जब तक उसको एक एक इंसान था उसको उसको पर बीमारी है उसके बीच में एक cause आया तो यह cause आता ही आता है लेकिन हमको नहीं पता बहुत साई टाइम पर नहीं पता लेकिन यह point हमारे दिमाग पर रहेंगे न तो हम उस cause को कही बार निकालते है और cause कौन जैसे हैनिमें साहब ने कहा है not always mental cause cause of the disease either material material cause of the disease material क्या बोला है डोक्टर हैनिमें साहब ने material piquance material cause of the disease and dynamic cause of the disease बोला ना तो ऐसा नहीं है कि चोट लग गई तो हमको दर्द नहीं होगा accident होगे तो दर्द तो होगा ना तो यह है यह material cause of the disease है material cause of the disease जो अब यह जो bacterial virus से सब को इंसा disease सब dynamic disease है जब तक आपका vital force involved नहीं होगा तो तक यह बीमारी नहीं होगी ठीक है तो इस case को देखिए आप इस case को देखिए क्या देखना है आपको अब समझाना है क्या देखना है इस case में बीमार को देखना है बीमार अब बीमार कौन था बीमार कर किसी पर ध्यानी नहीं गया सब बोस्टर और उस पर लग गए इस पर लगवा सिटी में तो बीमार कौन था तीन पॉइंट में सिर्फ बीमार है एक पॉइंट सब ने पकड़ा है कौन सा देखवा एक मैडम ने पकड़ा है अब देखवा पिशन क्या बोलता है कि अब साब मैं जब उपर चाड़ता हूँ न वो चाड़ती हूँ तो मुझे बैठना पड़ता है उसके बार फिर मैं थोड़ी बैठूंगी फिर बैठूंगी फिर बैठूंगी फिर चड़ूंगी ज प्रेस्ट करके बढ़ती है वो थोड़ा अराम कर लेगी फिर बढ़ेगी फिर अराम करेगी फिर बढ़ेगी दो रूबरिक लगाए क्या देख रहा हैं प्रेसेंट को देख रहा है अभी ठीक है अब तीसरा काम बहुत मुस्पिन से हो रहा है डॉक्टर साब उठने बैटने हम बहुत दिक्कत हो रही है किसी ने रूबरिक बोला है हाँ डिलिवजन हाड वर्क इस हाड ठीक है आ गई मेडिसिन ब्रावनिया और लगा सिटी ले लो आप रस्टॉक्स है रस्टॉक्स अब लगा लो आप लोको सिटी लगा लो जो जो लग सकता लगा लो आ गई मेडिसिन तो सोचिए रस्टॉक्स ने उसका बीपी खदम कर दिया आज छे महीने हो गए उसका बीपी आज भी नॉर्मल है 88 की एज में बीपी सेटल करना जिसलिए मतलब हमने क्या किया उसका उसकी मतलब हार्डनिंग कम हो गई होगी इसलिए तो बीपी कम हो गया ना और अभी भी नहीं ले रही कोई अलोपैसी दवाई नहीं ले रही हो और जब वो ले रही जी तो अलोपैसी से भी कंट्रोल नहीं था उसका बीपी चीक है बाजिता सूटा सर केस था तफ था क्या सर पोटेंसी क्या था सर थर्टी सर एक बार रोप्रिक पापरिस बता दीजे डिल्यूजिन बहुत बाद और क्या था लिवजन हार्ड वर्क इस हार्ड उसका काम कट्छिन हो गया पिर पिशन ने साफ साफ यह वर्ड यूज किया बहुत दिक्कत आ रही है मतलब कठेनाई से वो काम कर पा रही है कर तो रही है बिजनिस इन कैपसिटी वाला बोलता है काम होता ही नहीं है रोप साफ आटा नहीं गूंड पाती हूं बिल्कुल वो बच्चा करता है ऐसे बोलती हू ठीक है तो डिल्यूजन हार्ड वर्किंग अब ये बैग्ग्राउंड में ये भी हो सकता है कि यदि और आगे चला तो मैं बैठ जाओंगी तो बैठ जाओंगी तो काम कौन करेगा एंजाइटी सिटिंग बैंट है न और रेस्ट डिजायर वो जब शेड़िये चलती है तो उठ उठ के धिर धिर करके आती है रस दिजायर ठीक है जी सर्थ अब देखिए पेशेंट कहां था लग्वासिटी में बोस्टरिंग में और ये सब ये पेशेंट नहीं था ये परसन था अब आगा अभी आप देखिए कोई धी कोई इधर वीरेटरम वाला पेशेंट आप यूबडं बिलीव इतने मोटे मोटे चेन पहन के ठीक है चेन पहन के बंदा ऐसे आ रहा है से बैठ आइसे बैठ रहा है ऐसे करके बैठ रहा है अरे डोक्त साम मेरी इधर पहचान है पोज मिलता हूँ समझा ना ये कौन है ये कौन है ये परसन है लेकिन वह आयक आए के लिए मेरे पाद ये ब्राउन स्पॉट लेकर आया है अरे डॉक्ट साब इतना गंदा लगता है मुझे मैं तो ये जाता नहीं हूँ आफ टीशेट नहीं पहन पा रहा हूँ फूल टीशेट पहन के रखना पड़ता है मुझे आप तो इसकी दवाई फटा फट देरीजे क्या देना है पेला डोना ये बिरेटरं परसन है परसन के अंदर बीमार कोई है पिशेंट बैला डोना समझा ना सर पर तो वेराटरम भी तो क्यारिक डिजार टो भी क्यारिक पास्ट में है अब कोई गोली मार किया जाए किसी को लेकिन आपके पास इस्ट्रमोनियम बन के आ सकता है हाँ अभी जर गांट निकल आई उसको तो अभी डर लग जाएगा उसको तो क्या गांट हो गई संग्जा ना तो यह हैनी मैं साब ने हमेशा यह कहा है कि वी एफ वी तो सीक दा सेख़ नौट दीशीज नौट दा परसंग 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 भी परसंग बी इंपर्टन तो लेकिन वो आपको और समझने के लिए जैसे मैटीरिया मेडिकम हम लोग पढ़ते हैं ना तो जैसे material फील समझते हैं कई बार फील से हम medicine देते हैं तो फील में भी वो include रहता है उसका वो सब morbid रहता है जितना भी हम समझते हैं वो सब morbid रहता है जो उसको sick करता है और वो T.I. के पास बैट रहा है तो उसको कोई sick थोड़ी कर रहा है sick कौन कर रहा है उसको who makes him sick यह delusion unpleasant ना हलो यह उसको unpleasant बना रहा है तब जाके वो उसको hide कर रहा है जब उसको खराब लग रहा है इससे hide कर रहा है वो खराब वाल embarrassment वाला नहीं गंदा लग रहा है ठीक है मैंने शुरू वेड़ेटर मी दिया था उसको नहीं किया काम उसने और जैसी बैलाडो ना दिया थार्ड दे उसके पूरे ब्राउन स्पॉट करता हूँ सेरी यहां पर hiding वाला कौन सा रूब्रिक लिया यहां पर embarrassment कर नहीं आए हैं पूरे में रिंग्स गोल्डन रिंग्स ठीक है एक में शेर बना एक में भेडिया बना अब आप देखो गले में क्या गले में एक थ्रेड कौन सा ब्लैक थ्रेड पूरा फोटो भी उसका मेरे पास चेन तो हैं एक ब्लैक थ्रेड है उसमें उसमें किसका किसी किसी जानवर के वो एनिमल का स्टींग का वो लॉकेट बना के पहन रखा है उसने यह क्या है तो ऐसे भी देखना है कि इसको सिर्फ पेशेंट को नहीं और इधर ज़्यादा ध्यान देना है ठीक है क्योंकि पेशेंट आपके पास वो अपनी बोस्टरिंग करने नहीं आया है इविन आया भी है ठीक है प्लैटीना कई बार किस स्टेट पे आ जाता है जरू अब पहले पेशेंट उसके अंदर पेशेंट कौन है वो देख लो आपको उसकी बोस्टरिंग को ट्रीट नहीं करना हाँ बोस्टरिंग से आप समझ सकते हो कि ऐसा हो सकता है बट इसको तो रेस्ट डिजायर ना पेशेंट कौन है उठ चल नहीं पा रहा है चड़ते चालते उसको बैचना पड़ता है कोई बोल रहा है कुछ यह समझा दीजिए प्लीज बिजनिस इन कैपैसिटी में टोटा इन कैपैसिटी इन कैपैसिटी इन कैपैसिटी इन कैपेबल ठीक है मैडम आपका माइक आउन है ठीक है तो इन कैपैबल हो जाता है वो नो कैपैसिटी और इसमें हार्ड में हार्ड कठिन हो जाता है काम काम तो हो रहा है लेकिन बहुत दिक्कत के साथ हो रहा है तो फिर वो ह हंडिरेंश वाला जो रूब्रिक हां हिंड्रेंश भी आता है लो व्र करने में तो फिर वो इसमें आप्लीकेबल नहीं होगा ठीक है Um भीक्त हो रही है रोक्रु साब ओशागे जैसे लगता है आप ओशाइना का आएगा आपको दो ओशाइना की तरह जाना है यह लेकिन मुझे का फिली नहीं आया था इधर डिश् condition मुझे आया था यह हाड वाला लग रहा है थे काम में बहुत दिक्कत आ रही है इवेंच चलने में भी उसको दिक्कत आ रही है दिक्कत क्या रही है चल नहीं पा रही है वो उसको बैशना पड़ता है तो रेस्ट लिजायर हो गया हूँ सर अलो हाँ सर यह समझना चाहते हैं कि constitutional treatment या constitution कब relevant होगा जैसे आप बता रहे हैं कि present predominant symptom यहीं important है यह वही state important है तो constitution कब important हो कब prescription में constitution भी important constitutional में आपको पूरा mental physical particular ठीक है at least particular मिले ना मिले mental और physical तो मिलना ही चाहिए तब जाके वह constitutional medicine हो सकती है और कई बार हमारी phase remedy हो सकती है जैसे इसकी रस्टॉक्स हो सकता है बाद में इसको हमको इसकी constitutional medicine देनी पड़े समझा कि नहीं कि बाद में यह फिर बोस्टरिंग उसका इतना लिक्वासिटी ठीक है वो सब भी आगे जाके काम आए ख्लासिकल के रूप में सब क्लासिकल में constitutional यूज किया जाता था सब्सक्राइब क्लासिकल का क्या रही है वो constitutional हम लोग क्या करते है constitutional drug fine करते है ठीक है जिसमें उसका mental जिसमें उसका physical जिसमें उसका particular सब की totality आ रही है mental makeup कैसा उसका physical makeup कैसा physical general उसका appetite कैसा उसका thirst कैसा है ठीक है उसका craving कैसा है desire कैसा है उसका sleep कैसा है उसका sex कैसा है यह सब मिला के तो सारे physical general हो गए ठीक है अब जो totality cover करेगा जैसे बहुत dictatorial patient है ठीक है Dictatorial, hot patient, sweet खाने वाला patient, sweet craving after, after eating food, profuse perspiration, ठीक है, आगई medicine आपकी, कौन? इसमें सब को पर किया आपने, कलकेरियकार, नहीं, कलकेरियकार, नहीं, कलकेरियकार, नहीं, लाइकोपोडियम, लाइकोपोडियम, सर, मेरा सवाल ये नहीं है, मेरा सवाल ये है, कि patient जब भी आएगा, तो वो एक state लेके आएगा, जब भी आएगा, एक complaint लेके आएगा, वो तो आएगा नहीं, मैंने कि मेरे constitution की दादी ये, जब भी आएगा, वो कोई headache लेके आएगा, कोई प्राब्लम छोटा मटा, XYZ लेके आएगा, तो सर, सवाल ये है, कि उस वक्त, यानि prescription में, जैसे, ये constitution relevant कब होगा, कि हम सिर्फ constitution देखें, और कब ये के, I mean कि ये जो है, उसका प्रेजेंट, समझ भी आपका, देखें, दोनों ताइट से हम practice करते हैं, दोनों तरीके से practice होती है, मैं पहरे constitutional practice करता था, ये बत हैं, तो constitution मतलब कई बार, अब जैसे मेरे netromute के patient में, आता था patient और medicine दीता था, ठीक है, patient को observe करके, तो patient वहां से भी ठीक होता था, ठीक है, तो मतलब हमने उतने में ही उसको observe कर लिया कि ये netromute type का patient है, तो this is what, ये constitutional, समझा ना, जैसे मैं क्या करता था, patient आया, lean, thin, dark complexion, this is what, constitutional, physical constitutional, physical makeup, अब उसका mental makeup is what, मैं पूछ रहा हूँ, कुछ नहीं बात कर रहा हूँ, दाने हैं, सड़ ये हैं, बस बैठा है, बिलकुल, ऐसे, ठीक है, भूत के तरह है, no expression, ठीक है, तो मैं उसको ना, ऐसे, जो जो हम feel बोलते हैं, feel wise, अब तो फिर मैं एक question करता था, कि आपको, क्या, खाने में क्या जारा पसंद है, नमक जारा पसंद है, हाँ, नमक मुझे extra लगता है, हो गया आपको, this is constitutional, जिसमें आपने क्या मिलाया, physical makeup, mental makeup, और क्या, क्या मिलाया आपने, उसका, physical general मिलाया, ठीक है, तो यहां से भी हमने अपनी medicine दी और काम किया, ठीक है, अब यह, यह जो हमने rust talks दिया, it can be a phase remedy, ठीक है, phase remedy, current situation के साब से, ठीक है, और मैंने वही बताया कि, अभी हो सकता है, इसको बार में, हमको उसका liquidity, उसका बोस्टरिंग, उसका, और अब जैसे कि, अभी rust talks से के, सेटल नहीं हुआ होता, ठीक है, तो हम वहां जाते ही, और detail, और लंबा चोड़ा लेते हैं, समझा ना, हम, तो फिर वो constitutional हो जाता, वो prescribing constitutional होती है, तो कहने का मतलब कुछ थोड़ना नहीं है, हाँ सर भई, मैं क्या कह रहा हूं, कुछ भी छोड़ना नहीं है, आपको सब पकाड़के रखना है, वो depend, depend upon the case, depend upon the patient, एक्यूट में आरा है, और रहा है, उसमें पहले टेंगे, और कई बार आपके उसी से आपको constitutional निकल आता है, ठीक है क्योंकि वह प्रोपिनेंट लियाता कई बार तो मुझे क्या सूचना होता है कि इसका ब्रॉड स्पेक्टर मेडीशन देना पड़ेगा ठीक है मियाजमेटिक भी दियना पड़ता है मैं आल्जमेटिक देना पड़ता है बहुत सारे तरीके हैं बहुत सारे एक पिशेंट है मैं एक साल से डील कर रहा हूं उसका कफ का प्रॉब्लम Constitutional medicine is failed constitutional ठीक है phasic is phasic और constitutional भी फेल और phasic भी फेल मतलब handle करती है but settle नहीं कर देंगा now I have to think about the intercurrent remedy thank you sir hello sir sir intercurrent remedy कभ कई से क्या होगा sir हां हां क्या पुछा आप रेंडी का इससे क्या करना क्या है इंटर करेंट medicine तो इंटर करेंट मेडिशन इस वाट नो सोड ठीक है नो सोड जो डिसीज के ऊपर बनाए जाते हैं डारेक्ट डिसीज जैसे कि बैसिलीनम बैसिलीनम इस फॉम फॉम फ्रॉम इस पूटम टूबर कुलीनम टीवी के पिशेंट से ठीक है प्र ने कर्सिनोंसिंग तो यह जो ट्रीड से फिर हमने कम प्रोगिंस में देखा थीक है फिर वह NBC जो एसन का आरेजर जी जी बीच में केस रोख जाता है किस जब रोख जाता है केस इस नॉट प्रोग्रेस तो दिया जाता है इस ऑफ्स्ट्रक्टिंग ठीक है कुछ ऑफ्स्ट्रक्ट कर रहा है उसको ठीक है जो आगे नहीं बाढ़ने दे रहा मतलब देखिए यह जो है ना नो सोट्स यह काफी डीपर लावल पर काम करते हैं ठीक है आप देखिए क्योंकि इनकी प्रोविंग प्रोविंग डिरेक्ट तो ट्यूबर कुली नम की टेंडेंसी ट्यूबर कुली इस वाट टेंडेंसी रैपिड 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 वह स्वास्ट पेस होता है इनका बहुत तेजी से बढ़ता है कोई भी बीमारी और जैसे यह क्या होता है सोरिक ठीक है जो सोरिक का जो टेंडेंसी होता एक बड़ा टॉपिक है तो हम इस पर डीटेल में बात करेंगे अभी इस केस के बारे में कुछ पूछें तो इसके तो बिल्कुल नई आइडिया दे दिया सर आपने यह सारी चीजें हम लोग पूरा फीगर बनाते थे और सारी चीजें देखते थे कि यादत कैसी है पर्सन कैसा है लेकिन आज जो समझा रहे हैं एक नई दृष्टी में लिए सर ऐसा तो अनुक जानते हैं नहीं थे सर इसको कभी बिस्तार से लीजिए बहुत अच्छी पॉइंट है सर केस पकड़ने के लिए हाँ सर इसको करेंट रेमेडी के बढ़े में करेंगे हैं और देखे वो आपका केस डिसाइड करेगा आपको जाना तहां से है ठीक है एक बड़ी पर्थरूजी लेकिया है पिशेंट है ना हाँ केस में इन करना कैसे है सर यह पॉइंट बड़ा रिलिवेंट था सर आपका बताना सर बहुत ही अच्छा जानवर्दक रही है आज किसे सर बट हर केस में काम नहीं करेगा ठीक है कई केस में मैंने बताया कि हम जो केस हमारे पास हाँ जो केस आया ना हमारे केस सब्सक्राइब आईनिज़िडिडिट इस ठीक है आफरी केस की मौरींट चीश की अलगे हर केस की ऐंट्र ओगे इसलिए तो हम लोग हम लोग पढ़ते रहेंगे मर जाएंगे तो भी पढ़ते रहेंगे मतलब पढ़ते पढ़ते ने जाएंगे थान्यागर एक brewing तो ऐसा ही है केस के रिजल्ट के बाद thé actually decide होगा हाउ मैड़को तैम यही पर चलता लेकिन थोड़ा सा इसी लिए तो कह रहा हूँ न एक philosophy का knowledge जरूरी है ठीक है तो हम फिर देखें दो तरीके के pattern होते हैं जो है नी मैंन ने किया वो क्या किया कर कर के सीखा इसलिए तो और्गनान को लिखके गए न कि अब आप ये पढ़़ो फिर इसके उपर practice करते जाओ आप बट इस टिल और्गनान हिस इस टिल ंगू तो practice और अभी वह अपर्यापत पूरी नहीं है ठीक है वहमेशा relevant रहेगा और ऑर्गनान तो हमेशा ही पढ़ने वाली चीज है यह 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 समझा यह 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 साही यह युचिज में बिस हर्टब्व जीज में र मेशा के लिए तो नहीं है उसमें कुछ नहीं है अभी आप देखेंगे कि अभी हम माइंड मैथड में किसी को बोलते हैं कि आपको खटा नहीं खाना है मीठा नहीं खाना है अभी आपको एक केस बताओंगा ना एक वेरी एमिनेंट होमियोपैथ और आज के ताइम पर ना मतलब वो और गुनावन को ऐसा खा गए हैं कि चलते फिरते हैं नहीं नहीं और गुनावन के मामले में पर उनने क्या क्या एक बच्चे को तकलीफ हुआ उनने क्या क्यारी वह आपने यह ब्रॉंकाइटेस प्रप्रोलम है आप उसकी सारी ड्याएट अटा पाँ चार साल का बच्चा ब्रॉंकाइटिस से प्रॉब्लम है तो क्या उसकी आप डाइट हटा दोगे बच्चे वैसी कितनी जिद्धी होते हैं तो डाइट मेरे हिसाद से डाइट हटाने की जरूरत नहीं है और मैंने सेटल भी किया उसको जो डाइट खा रहा था उनने दस परने का लिटरेचर में देरे को तो मेरे दिमाग में क्या था concept is what you have to also create your own concept such as just what as like expanding universe ठीक है अब आप energy को सामझवा हुम्यपजी मेडिसी is what energy and food is what food is what not energy it will produce energy later it is crude crude but homeopathy medicine is not crude crude is what mother tincture but if you are prescribing in dynamic dose dynamic dose to energy is more powerful than crude sir Hennyman सामने चाहा है की medicine work unconditionally exactly but diet restriction is also mentioned हाँ but होता क्या है medicine act unconditionally but वही तुम्हा बताया ना बताया ना मैंने की जिनने और्गनोन को सैना कई बार वो लकीर के फकीर नहीं होना है हमको लकीर के फकीर नहीं होना है जी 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 या प्चार साल के बच्चे का डायेट हटा दो के तो वह क्या खाएगा बेचारा पूरा मैंने बताया कि क्या क्या खा रहा है वो उनने पूछा है मैंने का सार ये खा रहा है वो लगा सारी डायेट उसकी म्यूकस बना रही ही सब हटा दो मैंने का खाय है या क्या वो फिर मैंने उनका कोई हटा दिया वो सब मैंने अपनी दिमाग से सूचा और medicine दिया एगेखली सिंपल 30 का दो दो जीया नेक्स दे ब्र राँ इटीश का तम नेक्स देए You will always surprised by the action of homeopathic medicine, you will always surprised Because it works fantastically, but well selected medicine only In my room with well selected dose तो बाइंड अप करें मुझे नहीं लगते कि कोई केस में क्वेरी हो कोई केस में क्वेरी हो तो डालिए क्योंकि अभी मेरा बैटरी जाने वाला फोन गरम-गरम हो रहा उसका दिमाग खड़ाब हो रहा है अच्छा सम्झा सर्फ ग्रैtitude वंस्मोर थांक्यू तेटु अपने आज लेगे ज़ए होगे आप एफ और फॉन का भी दिमाग का दई हो रहा है सरूर्च वेरी में की पिछिव है आप पॉइंट, पॉइंट पीन अप करनी है अलोग सर आपको जो जिस दिस सेशन रहता है उस जिमेरा बेटा भी आपको सुनता है अच्छा है अभी से होमेट बनेगा बहुत बढ़िया जुनियर बटिंग होमेट आप मेटसन याद हो गई है बोल रहा था अच्छा है रवाब के जैसा ही है केचिंग पावर अच्छा शुनाई उसको उन सुनता है अगरा डेली सुनता है और बोलता है सब सच्छा आलोग सरी बोलते है जार्म होगे बचलान कैसे से तो एक खुड़ा उसको सर उस सालिसियर टाइप का है सारवों वो कंफूस रहता है पूछता है पापा यह करो कि ना करो करो पिकनिक जाना है तो बोलेगा जा भी सकता हो नहीं भी जा सकता हूं तब यूit उसको सिर्वें एक बॉयस होथा था तो सांथिया दिया था दो दिन इन्डर क्लियर हो गया उसका पूटा कि haven करते रहिए स्क्रीप ते रहिए हमिपथि सहीच्ञे का of real बता हूं मैं मैं do ना तो मैं real बता हूं आप लोगों को तो मैं किसी भी stalओर्वाट के सामने बोल सकता हूं कि कि entend एक्सप्लोर और मेरे हिज़ाफ़ से हमिपथी is still mysterious बहुत-बदा science तुका आपका नाम जो है ना आलोग आपका थिंकियं भी आलोग किриг आपके सब्सक्राइब सेचेल झाल